तो आज की स्पेशल रेसिपी है तो मैं आज कल मेरा ये वीक पिज़ा बनानी में गया है तो मैंने आपको दो टाइब के पिज़ा बना बता है तो ये है मेरा शिकनटी का पिज़ा बहुत ही यममी बहुत ही अच्छा बना था सब Zheng guys ku क मैं और मेरे सब्सक्राइबर को بремह . टो मैं रेलिया है कॉन को मैंने आच्छे से बॉइल कर लिया था Mgyadp 2 C曲 में तो वोट और करके मने रख दैता साइट में यहां पर मैंने ले लिया और कॉन एक कटोरी कॉन अब इसको मैंने डाल दिया है ऑल और में डाल दिया है शिम्ला मिर्ज और कॉन इसे अच्छी तरीके से हम फ्राइ कर लेंगे के आपको मेरे दो रासेपी पीज पीजा के मिल जाएगी ऍसको मैंने मिल जाएगी तो इसकी ने चीपन को मसाला है खुर्णक को आउसको कंसे बाइल कर लिया था फ्रीजिमे है अब इसमे इस यौनื่ और tik अचछी तरीके से सौटे कर लूंगे तो फ्रेंड्स आप लोग का सपोर्ट मुझे चाहिए आप मेरी को इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं अप्रेंडी है मेरी बेबी हमसा ओफिशल तो प्लीज उस पे भी जाके मुझे सपोर्ट कीजिए और लाइक एन सबस्क्राइब कीजिए प्लीज तो यह मैंने ले लिया है पीजा बेस पर मैं लगा रही हूं बटर मिंस ओफ मस्का आच्छे से बटर हमें उस पर पूरे बेस लगा लेना है जाहता नहीं तो इस यह होता है कि नीचे क्रिस्पी हो जाता है थोड़ा सा और उपर थोड़ा सॉफ्ट रहत है तो ज्यादा लगता है पीजा तो मैंने इस पर लगा दिया अच्छे से वर्ड बटर अब उस पर मैं लगा आँऊंगी कैचप लोगा लगा आ तो बाहर है पीजा सॉस तो भी मैं आपको बता दिया है तो और यहां पर लगा दिया है तो और मैंने इस पर लगा दिया है शैज़गान चटनी अब मैंने इस पे आट किया है पीजा सॉस जो आपके पास अविलेबल हो मेरे पास जो अविलेबल था पीजा सॉस मैंने वो लगाया है आपके पास जो पीजा सॉस अविलेबल होगा आप वो लगा सकते फिर हमने जो गे बनाया था मैंने जो स्टफिंग रेडी किया था वो हम दालेंगे पीजा बेस के उपर तो थोड़ा थोड़ा करके मैंने ये मैंने स्टफिंग बनाया था दू पीजा रेडी करने के लिए जो आपको ज़ादा बनाना है ज्यादा पीजास बनाने तो आपको ज्यादा स्टफिंग लगेगी तो आप अपने हिसाब से बना ले रहा है तो माशलर से काफी टेस्टी बहुत ही क्रिस्पी बहुत अच्छा बना था मुझे तो बहुत पसंद आया और इंशालला आप लोगो भी जरूर पसंद आएगा त प्रूर पर चाहँ कर चोड़ीन ना में आप अच्छे से डाल दिया है कि आपके पास अगर दूसरी कोई चीज होगी तो फो भी यूशा-कऽल थी में अच्छे से डाल दियाका है अब değ to the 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 वि तो पना टीज़म अपन अच्छे शिचव प्रहन छूगों देंगे आप इस अब उसे हमें स्लो फेम पर ही करना है उसके उपर हमें एक धकन धाग देंगे तो यह मुझे छोटा मिला लगए उससे ना मेरा पीजा जो चीज थी वो उस पर लग दी तो मैंने ले लिया है यहाँ पर डेली यूज करने वाला बरतल मेंस आप प्लेट जिसमें हम खाना खाते हैं वह मैंने ले लिया अब मैं उससे अच्छे से ठाग दूंगे और स्लो फेम पर सको होने दूंगे फिर हमें बीच-बीच में चेक करना है कि हमारा बेस तो माश्यल्ला से मेरा पीजा अच्छे से रड़ी हो गया है प्लीज आपस लोग भी ट्राय ज़रू करना लाग